आरंब में परमेश्वर ने संपून स्रिष्टी की रचना की उन्होंने आकाश, प्रित्वी और उसमें जो कुछ है उसे रचा जब हम देखते हैं कि परमेश्वर में क्या-क्या रचा है तो हम आश्चरे चकित रह जाते हैं जो कुछ परमेश्वर ने रचा वुज़ सब अच्छा था हर वस्तून की महानता, भलाई और सामर्थे को प्रकट करती है परमेश्वर ने विभन्न प्रकार के पेड़ पौधे, जन्तू और पशुपक्षी बनाए तब उन्होंने मिट्टी लेकर पहले मनुष्य को बनाया और उसके नथुनों में जीवन भूंका पहला मनुष्य आदम कहलाया तब परमेश्वर ने आदम की पसली निकाली और उससे स्त्री को आदम की पतनी और साथी होने के लिए रचा उसे हवा नाम दिया गया परमेश्वर ने अपने स्वरूप में स्त्री और पुरुष रचा इसलिए वह उनके साथ मिल जुलकर रहने का आनंद उठाते वो बगीचे में आनंद से उनकी उपस्थिती में रहते थे जो परमेश्वर ने उनके लिए रचा था बगीचे को अधन की वाटिका कहा गया वहां कोई पीडा या मृत्यू नहीं थी परमेश्वर ने आदम से कहा तुम हर एक पेड़ का फल खा सकते हो केवल एक को छोड़ कर अगर उसका फल खाओगे तो तुम निश्चे ही मर जाओगे परन्तु एक दिन शैतान जो दुष्ट आत्माओं का प्रधान है उसने हवा को परिक्षा में डालने की कोशिश की उसने फल तोड़ा और कुछ खाया और उसने अपने पती को भी खिलाया उस सीक्षण परमेश्वर के साथ उनका संबंध तूट गया क्यूंकि परमेश्वर पवित्र है और उनकी आग्या तोड़ने वाले उनकी उपस्तिती में नहीं रह सकते परमेश्वर ने आदम और हवा को अधन की वाटिका से बाहर कर दिया उन्होंने परमेश्वर की आग्या को नहीं माना इसलिए उन्हें लज्जित होना पड़ा उसके परिणाम स्वरूप आदम, हवा और उनका सारा वंश, दुख और मृत्यू के भागिदार हुए लेकिन परमेश्वर बहुत दयालू है उन्होंने मनुष्य से प्रेम करना नहीं छोड़ा उन्होंने मनुष्य को फिर से अपनी संगती में लाने का रास्ता पहले से ही तैयार कर लिया था पवित्र शास्त्र में परमेश्वर ने अपनी इस योजना को प्रकट किया जिसके द्वारा वे मनुष्य को उस दंड से जिसके वे लायक हैं बचाएंगे और उनके पाप और लच्चा को दूर करके अपनी संगती में वापस लाएंगे भविश्यवक्ता अबराहम पर उन्होंने अपनी इस योजना का एक भाग प्रकट किया अबराहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और उनका आधर किया परमेश्वर ने उसे आशिष देने की प्रतिग्या की और कहा कि उसके द्वारा वो सब राष्टों के लोगों को आशिष देंगे परमेश्वर ने उससे प्रतिग्या की कि वे उसके वंच को सागर दटकी रेत के कणों और आकाश के तारों के समान कर देंगे अबराहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और परमेश्वर ने उसके इस विश्वास के कारण उसे धर्मी ठहराया और लोगों ने उसे परमेश्वर का मित्र माना एक दिन परमेश्वर ने अबरहम की परिक्षा ली कि वो उन पर विश्वास करता है या नहीं और उनकी आग्याओं को मानता है या नहीं परमेश्वर ने उससे अपने बेटे की बली देने को कहा अबरहम जानता था कि इस एक पुत्र के द्वारा परमेश्वर ने वादा किया है कि वो उसे बहुत बड़ा वंच देंगे फिर भी उसने परमेश्वर पर विश्वास किया और उनकी आग्या मानी इसलिए अपने बेटे को परमेश्वर के लिए बली चड़ाने की तैयारी कर ली अबराहम ने अपना खंजर उठाया लेकिन तभी परमेश्वर ने कहा अबराहम बालक को नुकसान ना पहुचा मैं जानता हूँ तु मेरा भै मानता है और मेरी आग्याओं को मानने के लिए तैयार है तब अबराहम ने अपने पास एक मेंढ़ा देखा जो अपने सींग से जाडियों में फसा हुआ था अबराहम ने उस मेंढ़े को लिया जो परमेश्वर ने दिया था और परमेश्वर के लिए उससे अपने पुत्र के बदले बली चड़ाया जब परमेश्वर ने अबराहम के बेटी की जगे मेंधा उपलब्द कराया उन्होंने लोगों के लिए अपने महान प्रेम को प्रकट किया उनका प्रेम उस अच्छे पिता के प्रेम जैसा है जो अपने पुत्र से प्रेम रखते हैं इस घटना के द्वारा परमेश्वर ने ये प्रकट किया कि वे मनुश्यों के बदले एक बली उपलब्द कराएंगे बहुत समय पहले परमेश्वर ने भविश्य वक्ताओं पर ये प्रकट किया कि वे एक पाप रहित व्यक्ति को आदम के वन्शजों के बदले मरने के लिए भेजेंगे और उनके पाप और लच्चा को दूर करेंगे एक महान बलिदान के द्वारा वे उनके लिए जो उन पर विश्वास करेंगे एक मार्ग तयार करेंगे कि वे परमेश्वर के साथ हमेशा के लिए मेल मिलाब से रह सकें भविश्य वक्ताओं ने इस व्यक्ति को मसीह कहा उन्होंने कहा कि परमेश्वर मसीह को अपने लोगों को बचाने के लिए भेजेंगे और वे उनके राजा होंगे और परमेश्वर के नाम से हमेशा उन पर राज्य करेंगे उनके आने से कई सौ साल पहले भविश्य वक्ताओं ने बताया कि मसीह क्या क्या करेंगे और उनके साथ क्या होगा भविश्य वक्ता दाउद ने कहा कि परमेश्वर मसीह के बारे में ये घोशना करेंगे कि तू मेरा पुत्र है यशाया भविश्य वक्ता ने कहा कि एक कुवारी गर्भवती होंगी और एक पुत्र उत्पन होंगे उनका वो पुत्र परमेश्वर का आनंत वचन होगा जिसे परमेश्वर ने कुवारी के गर्भ से मनुश्य की रूप में संसार के सम्मुख प्रकट करने के लिए भेजा भविश्य वक्ताओं ने ये भी लिखा कि मसी का जन्म बैतलहम में होगा उन्होंने भविश्य वानी की कि वो येरुशलाम में उनके राजा के रूप में प्रविश करेंगे उन्होंने ये भी लिखा कि तीस चांदी के टुकड़ों के बदले उनका एक नस्दी की मित्र उन्हें धोका देगा भविश्य वक्ताओं ने कहा कि मसी अपनी जीवन का बलिदान करेंगे लेकिन परमेश्वर तीसरे दिन उन्हें मृतिकों से जीवित कर देंगे भविश्य वक्ताओं ने मसी को मनुश्य का पुत्र कहा और बताया कि वे दुबारा आएंगे बादलों पर और परमेश्वर की उपस्थिती में प्रवेश करेंगे और परमेश्वर उन्हें सब लोगों और राष्टों के उपर हमेशा के लिए अधिकार देंगे 2000 वर्ष पहले एक ऐसे ही व्यक्ति संसार में रहते थे जिनका नाम यीशू था क्या यीशू का जीवन उन सब बातों को जो भविश्य वक्ताओं ने मसी के बारे में कहीं पूरा करता है ये फिल्म ये बताती है कि यीशू कौन है और उन्होंने क्या कहा और क्या किया जैसा धर्म शास्त्र में लिखा है इस फिल्म में कलाकार ने यीशू का पात्र निभाया है वैसे तो कोई भी इस कारे के योग्य नहीं लेकिन इस फिल्म को इसलिए बनाया गया कि लोग यीशू के बारे में और उनके जीवन के बारे में जान सके और उस आशीश को जिसकी प्रतिग्या परमेश्वर ने की है प्राप्त कर सके प्रियर थियो फिलिस मैं आपको क्रमानुसार उन सभी घटनाओं के बारे में लिख रहा हूँ जो हमारे बीच घटी ताके आप हर बात के बारे में संपूर्ण सत्य को जान सके जिन दिनों अगस्तुस कैसर रोम का शासक और महान हैरोदेस यहूदिया का राजा था परमेश्वर ने नासरत शहर की एक कुवारी के पास जिब्राइल स्वर्गदूद को भेजा उस कुवारी का नाम था मरियम है भी इतना हो मरियम आप पर परमेश्वर का नुग्रह हुआ है आप गर्वती होंगी और एक पुत्र उत्पन्द होंगे और आप उनका नाम येश्व रखना ये कैसे हो सकता है मैं तो कुवारी हूँ पवित्र आत्मा पर उत्रेगा इस कारणवे पवित्र बालक परम प्रधन परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे तधा उनके राज्य का कभी अंतना होगा मरियम यहुदिया के एक नगर अपनी चचेरी बेहन इलिशिवा के पास गई जो स्वयम अध्भुत रूप से गर्भवदी थी इलिशिवा मरियम बेहन मरियम तुम सबस्त्रियों में धन्य हो धन्य है वो बालक जो तुम जनोगी कि जैसे ही मैंने तुम्हारा प्रणाम सुना बच्चा आनन से मेरे गर्भ में उचल पड़ा मेरा प्राण प्रभु की स्तुती करता है और मेरी आत्मा मेरे उधार करता परमेश्वर में खुश हुई अब से सब युक के लोग मुझे धन्य कहेंगे नासरत नगर के सब लोग सुनो कि कैसर अगस्तुस की आग्या से गलील और यहुदिया प्रांथ के सभी निवासियों की गिंती होगी इसलिए सभी लोगों को अपने वतन में जाकर शीक रही नाम दर्श करवाना होगा और मरियम अपने मंगेतर यूसफ के साथ नाम लिखाई के लिए यहुदिया के नगर बैतलहम गई पर बैतलहम में उन्हें ठैरने की जगे ना मिली उन्हें के विल गोशाला में ही जगे मिल सकी देश के उस भाग में कुछ चरवा है रात के समय अपनी भेडों की देख भाल कर रहे थे तब ही परमेश्वर का स्वर्गदूद प्रकट हुआ और परमेश्वर के तेज ने उन्हें घेर लिया आज के दिन डाउद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धार करता जन्मे है अर्थाक मसीह रभू चरवा है शीग रही चरनी में जन्मे नवजाच शिशु को देखने चल पड़े वे उन प्रथम लोगों में गिने गए जिन्होंने कुमारी माता द्वारा उद्धार करता के जन्म का सुसमाचार फैलाया एक हफ़ते बाद जब बालक के खतने का समया आया तो उसका नाम यशु रखा गया यूसुफ और मर्यम बालक को परमेश्वर के सम्मक प्रस्तुत करने यरुशलेम ले गए आरादनाले में शिमौन नामं के एक धर्मी और भक्त पुरुष थे जिन्हें पवित्रा आत्मा स से आश्वासन मिला था कि जब तक वे बालक मसीह का दर्शन ना कर लें मृत्ति को न देखेंगे परमेश्वर अब आप अपने सेवक को अपने बचन अनुसार शांति से अपने बास बला ले मेरी आँखों ने आज आपके उद्धार को देख लिया है ये बालक परमेश्वर का चुना हुआ है तुम दोनों को आशिश मिले मूसा की विवस्था नुसार जब विद्धार्मिक कर्तवियों को पूरा कर चुके तो येरुशलम से वापस नासरत लोटाए जब येश्व बारा बर्श के हुए तो मर्यम और यूसुफ उन्हें फसे के पर्व के लिए येरुशलम ले गए लोटते समय उन्होंने सोचा के बालक येश्व उनके साथ है परन्तु येश्व पीछे ही छूट गए थे उन्हें ढूनने के लिए वापस शहर लोटे और तीसरे दिन येश्व को आराद नाले में धार्मिक गुरूओं के साथ वारता लाप करते पाया ये किसका पुत्र है जो ऐसे प्रशन पूछता है हम नासरत से हैं हमने सोचा ये हमारे साथ ही है किरपे आप इसे ख्षमा कीजिए बालक येश्व की बातों ने सब को चकित कर दिया बेटा तुमने हमारे साथ ऐसा क्यों किया तुम्हें ढूंते ढूंते तुम्हारे पिताजी और मैं कितने चिंतित थे आप मुझे क्यूं डूनते थे? क्या आप नहीं जानते कि मुझे परमपिता के कार्यों को पूरा करना है? और येशून के साथ नासरत लाटे और परमेश्वर इवं मनुष्य के अनुग्रह में बुद्धि और शरीर से बढ़ने लगे. सम्राट तिबिर्यूस के राज्य के पंद्रहवें वर्ष में पैंतुस पिलातुस यहुद्या का शासक था। और हेरोदेस गलील का राजा, हन्ना और कैफा महायाजक थे। रेगिस्तान में परमेश्वर का बचन यहुन्ना को प्राप्त हुआ और वे यर्दन नदी के आसपास के प्रदेशों में पापों की क्षमाधथा पश्यताप के बप्तिसमे का प्रचार करने लगे। अपने पापों से पश्यताप करो और बप्तिसमा लो तो परमेश्वर तुमारे पाप शमा करेंगे। जैसे यशा या भवश्यवक्ता की पुस्तक में लिखा है वेगिस्तान में कोई पुकार रहा है प्रभू के लिए मार्ग तयार करो प्रभू की यात्रा के लिए सीधा मार्ग बनाओ हर एक घाटी अवश्य भरी जाए हर एक पहाड और तीला समतल किया जाए तेड़े मेड़े मार्ग सीधे करो और उबडगाबड मार्ग सपाट और सारी मानव जाती परमेश्वर के उद्धार को देखेगी हम क्या करें हमें बताए हम क्या करें अगर किसी के पास दो कमीजे हैं वो एक उस मनुष्य को दे जिसके पास नहीं है और जिसके पास भोजन है वो अवश्य बाते हे गुरू हम चुंगी लेने वाले हैं हम क्या करें निर्धारित से अधिक चुंगी तुम मत लो और हमें बताए हमें क्या करना चाहिए किसी से भी जबरंधन मत लो और न किसी पर जूठा दोश लगाओ अपनी कमाई में संतुष्ट रहो हमें बताएं क्या आप मसी हैं मैं तुम्हें पानी से बब्तिस्मा देता हूं परन्तु एक आ रहे हैं जो मुझे कहीं अधिक महान है मैं तो उनके जूतों के बंधन खोलने लायक भी नहीं वे तुम्हें पवित्रा आत्मा और आख से बब्तिस्मा देंगे उनका सूप उनके हाथों में है ताकि वे गेहों को भुसी से अलग करके अपने खत्ते में रखें ह्ला आत्मा कबूतर के रूप में येशु पर उत्रा और स्वर्ग से आवाज आई तुम मेरे प्रिय पुत्र हो मैं तुम से प्रसन्न हूँ लगभग तीस वर्ष की आयू में येशु ने अपनी सेवा आरंब की पवित्रात्मा से परिपूर्ण येशु यर्दन से लोटे आत्मा से प्रेरित वो चालीस दिन तक बैयाबान में रहे जहां शैतान उनकी परीक्षा करता रहा इस बीच उन्होंने कुछ नहीं खाया तब शैतान ने उनसे कहा यदि आप परमेश्वर के पुत्र हैं तो इस पत्थर को रोटी बन जाने किया गया दे यह लिखा है मनुश्य के वल रोटी ही से नहीं पर परमेश्वर के हर बचन से जिवित रहेगा तब शैतान उन्हें उचे स्थान पर ले गया और पल भर में जगत के सारे राज्य दिखाए यह सब अधिकार और वैभव मैं आपको दूँगा यह सब मुझे सौपा गया है और जिसे मैं चाहूँ उसे यह सब दे सकता हूँ यदि आप मुझे प्रणाम करें तो यह सब आपका हो जाएगा यह भी लिखा है कि तुम प्रभु अपने परमेश्वर के उपास ना करो और तुम किवल उन्ही की सेवा करो फिर शैतान उन्हें यरुशलम आराधना लेके गुम्बत पर ले गया यदि आप परमेश्वर के पुत्र हैं तु अपने आपको यह से घिरा दे क्योंकि पवित्र शास्तर में लिखा है कि परमेश्वर अपने स्वर्ग दूदों को आगया देगे कि वे आपकी रक्षा करें वे आपको हाथों हाथो उठालेंगे ताकि आप बेपाओं को पत्थर से ठेज तक न लगे धर्म शास्तर कहता है तुम प्रभु अपने परमेश्वर की परिक्षा न करो फिर ये शू नासरत आये जहां वो पले बढ़े थे कैसी हो अच्छी हो सब्बत यानि विश्राम के दिन नियमा नुसार वे आराधना ले गए और उन्हें यशाया बविश्वक्ता की पुस्तक से एक भाग पढ़ने को कहा गया परमेश्वर का आत्मा मुझ पर है क्योंकि उन्होंने मुझे दीनों को शुप संदेश सुनाने के लिए चुना है उन्होंने मुझे भेजा है कि मैं बंदियों को मुक्ति और अंधों को दृष्टि पाने का संदेश दूँ सताय हुए लोगों को मुक्त करने के लिए और ये घोषणा करने के लिए कि समय आ गया है जब परमेश्वर अपने लोगों को बचाएं आज धर्मशास्त्र का ये लिख पूरा हुआ जैसा तुमने अभी सुना क्या परमेश्वर का वचन सच्चा ठरा ये प्रतिग्या तो केवल मसीह ही पूरा कर सकते हैं कैसे जानेंगे इस प्रकार येश्व ने अपना परचए परमेश्वर द्वारा अभिशिक्त संसार के उद्धार करता के रूप में दिया परन्तु यहूदियों ने उन्हें मसीह स्विकार नहीं किया उन्हें लोगों ने पहाड़ी से गिराना चाहा परंतु वो भीड से निकल कर अपनी राह चले गए और गलील के नगर कफरनहुम पहुँचे उस समय देश रोमी सामराज के अधीन था और लोग उनके अध्याचार से छुटकारा पाने के लिए मसीहा की प्रतीक्षा में थे तुम्हें शानती मिले आपको भी स्वामे तुम्हारी नाव में आ सकता हूं शिमॉन यो नहीं येश्यू हमें छोटों नहीं जा रहे हैं ना स्वामी हमें कुछ बताईए हमें कुछ बताएं कभू येश्यू हमें उपतेश दें एक बार दो व्यक्ति प्रार्थना करने मंदिर गए एक धार्मिक गुरूर दूसरा चूंगी लेने वाला था धार्मिक गुरु अलग खड़ा होकर यूँ प्रार्थना करने लगा परमेश्वर मैं आपका धन्यवाद करता हूँ कि मैं दूसरों की तरह लालची, बैमान और व्यभीचारी नहीं मैं आपका धन्यवाद करता हूँ कि मैं इस चुंगी लेने वाले जैसा नहीं सब्ता हमें दो बार उप्वास रखता हूँ, आमदनी का दस्वांश आपको देता हूँ परन्तु चुंगी लेने वाले ने दूर ही खड़े होकर स्वर्ग की और आखें उठाये बिना अपनी च्छाती पीट-पीट कर ये कहा, हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर अपनी नाओं को वहां गहरे पानी में ले चलो, और अपने साथियों के साथ मचलियों के लिए जाल डालो ओ स्वामी, हमने सारी रात कड़ा परिश्रम किया, परन्तु कुछ न पकड़ा यदि आप कहते हैं, तो मैं जाल डाले देता हूँ याकूब, यहन्ना याकूब, यहन्ना, अपनी नाओ इदर दे और हमारी साहेता करो, चल्दी हम नहीं आ सकते, बहुत काम है बस काफी है, इतनी मचलिया बहुत है प्रभू मेरे पास से चले जाईए, मैं एक पापी मनुष्य हूँ तुम डरो मत, अपसे तुम लोगों को मेरे पास लाओगे मेरे पास आओ और मेरे वचन सुनो, मेरी मानो और तुम जीवन पाओगे प्रभू को खोजो, जब तक वो मिल सकें, उन्हें पुकारो, जबके वो पास है दुष्ट अपनी दुष्टता और अधर्मी अपने बुरे विचार छोड़कर परमेश्वर के पास आएं और वे उन पर दया करेंगे, और उन्हें पूर्ण शमादान देंगे तुम आनंदित रहोगे, और तुम्हें शांती मिलेगी येशू, येशू, मेरी एक लौकी बेटी को बचा ले प्रभू मुझ पर दया करें, मेरी बेटी के वल बारह वर्ष की है और मरने को है सिर्पा करके मेरे साथ चलिए येशू, तुम्हारी बेटी नहीं रहे, इसलिए गुरु को कश्ट मादे डरो नहीं, विश्वास रखो वो ठीक हो जाएगे मेरे नहीं, वो जाएगे भाल, एक हो जाएगे झाल, झाल, य। तुम रो मत वो मरी नहीं है वो तो बस सो रही है बेटी उठो इसे कुछ खाने को दो ध्यान रहे यहां जो हुआ है किसी से न कहना उसके बाद उसने चुंगी लेने वाले मत्ती लेवी को चुंगी स्थल पर बैठे देखा मेरी पीचियो मुझ आपने वाले मत्ती लेका मत्ती लेवी को धाने चुंगी लेवी लेवी कुछ भी उसके बाद पर रहे है मुझ खाने मैं पर दो दो 1-0 क्व्छ माने वी लेवी से वाले रहे है और येशू प्रार्थना करने पहाडी पर गए, जहाँ वे सारी रात परमेश्वर से प्रार्थना करते रहे। और अगले दिन उन्होंने बारा शिष्यों का अभिनंदन कर उन्हें प्रेरित कहा। शिमॉन जिसे उन्होंने पत्रस नाम दिया। और उसका भाई आंध्रियास, याकूब, और योहन्ना, फिलिप्पुस, और बर्तुलमे, और मत्ती, और थोमा, याकूब हल्फई का पुत्र, और शिमॉन जो जलोतिस कहलाता था। यहूदा जो याकूब का भाई था। और यहूदा इस क्रियो थी जो विश्वास गाती निकला। और यहूदा जोगा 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 जोगाई निकला पुत्र, और यहूदा जोगा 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 है। कि दन्य हो तुम जो दीन हो परमेश्वर का राज्य तुम्हारा है दन्य हो तुम जो भूखे हो क्योंकि तुम तुम त्रिप्त किये जाओगे धन्य हो तुम जो रोते हो तुम हर्शित होगे धन्य हो तुम जब लोग धिकारें नकारें और अपमानित करें और मेरे कारण तुम्हें बुरा कहें जब ऐसा हो तो तुम आनंदित और मगन होना क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है उनके पूर्व बस इतना ही है क्या मतलब तुम्हारा इतना ही है तुम्हारे पात हाए तुम पर जो अब धनी हो तुमने आराम का जीवन बिता लिया जो धनीना बनना चाहे वो कोई पागल ही होगा हाए तुम पर जो अब हसते हो तुम रोगे और विलाप करोगे अफसोस जब लोग तुम्हारी बढ़ाई करें क्योंकि उनके पूरवजों ने भी जूटे बविश्वक्ताओं के लिए यही किया पर मैं तुम लोगों से कहता हूँ शत्रू उसे प्रेम रखो ख्रिना करने वालों का बहला करो जो श्राब दें उन्हें आशीश दो बुरा करने वालों के लिए प्रार्थ ना करो तुम्हारे एक गाल पर कोई थपड मारे तो उसकी और दूसरा भी फेड़ दो कोई तुम्हारा अंगर खा ले तो अपनी कमीज भी उसे दे दो किसी भी मांगने वालों को मना मत करो यदि कोई तुम्हारी वस्तो ले ले तो उसे वापस मत मांगो तुम वही करो जैसा व्यभार तुम दूसरों से चाहते हो यदि तुम अपनों से प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हो तो तुम्हें आशीश क्यों कर मिलेगी पापी भी अपने प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हैं और यदि स्वयम पर भलाई करने वालों की भलाई करते हो तो तुम क्यूं कर आशिश पाओगे? पापी भी ऐसा ही करते हैं? वे ऐसे कैसे चूज़ते हैं? वो उसे कैसे बाद कर सकता है? पेशर. नहीं. शत्रूं से प्रेम रखो. उनका भला करो. उधार देकर वापसी की आशा न रखो. तब तुम्हें बड़ा प्रतिफल मिलेगा. तुम परम प्रधान परमेश्वर की संतान ठहरोगे. वो दुष्टों और आभार न मानने वालों पर भी क्रिपालू है. दयावंत बनू. जैसा तुम्हारा परम पिता दयावंत है. येशु, हमें बचाईए. आरोप मत लगाओ, तो तुम पर भी नहीं लगेगा. दोश मत लगाओ, तो तुम पर भी दोश नहीं लगेगा. ख्रमा करो, तो तुम्हें भी ख्रमा मिलेगी. प्रभू, हमें अपने मार्क पर चलाएं. दो, तो तुम्हें भी दिया जाएगा. जिस नाप से नापोगे उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा अंधा अंधे को मार्ग नहीं दिखा सकता ऐसा करने पर दोनों ही गड़े में गिरेंगे अपने भाई की आग के तिनके को क्यूं देखते हो जबके अपनी ही आग का लठा नहीं देख पाते प्रभू हमारा मार्ग दर्शन करें प्रभू हमें आपकी आवश्यक्ता है धन्य है वो माता जिन्होंने आपको जनम दिया और पाला पर वे कितने धन्य हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं मैं इस व्यक्ति को जानना जाऊँगा तुम्हारा क्या खयाल है वे मसी है इस धर्मगुरु ने येशु को रात्री भोज पर बुलाया येशुन के घर गए और बहुजन करने बैठे चलो बच्चो यहां से चले जाओ तुमने सुना नहीं जाओ बड़े शरारती है ये बच्चे ये यहां क्या कर रही है मुझे नहीं ये कर क्या रही है यदि ये मनुष्य सच मुझ कोई भविश्य वक्ता होता तो जान लेता कि ये इस्तरी कैसी है जो उसे छू रही है वो जानता कि वो कैसा पाप में जीवन जी रही है मैं जानता हूँ कि ये इस्तरी कौन है शिमौन मैं तुम्हे एक बात बताता हूँ किसी महाजन के दो कर्सदार थे एक पर पांच सो और दूसरे पर पचास रुपए का कर्स था दोनुई कर्स चुकाने की स्थिति में नहीं थे उसने दोनुगा कर्स माफ कर दिया उसे अधिक प्रेम कौन करेगा मरे ख्याल से जिसका अधिक कर्स माफ हुआ तुमने ठीक का इस इस्तरी को देखो मैं तुमारे घर आया तुमने मुझे बैर दोने के लिए पानी भी नहीं दिया पर इसने आसूंँ से मेरे बैर दोकर अपने बालों से पोचा तुमने चुम्बन से मेरा भिनंदन नहीं किया पर जब से मैं आया हूं तब से इसने मेरे पाउं चुमना न छोड़ा तुमने मेरे सिर पर तेल नहीं मला पर इसने मेरे पाउं पर इत्रो डेला है मैं तुमसे कहता हूँ कि इस इस्त्री का तिदिक प्रेम सिद्ध करता है कि इसके पाप जो बहुत ते ख्षमा हुए पर जिसे थोड़ी ख्षमा मिली वो थोड़ा ही प्रेम करेगा तुम्हारे बाप ख्षमा हुए तुम्हारे विश्वास में बचा लिया शांती से जाओ प्रभु येशु जगे जगे परमिश्वर के राज्य का शुबसंदेश देने लगे उनके साथ थे बारा शिष्य और दुष्ट आत्माओं से मुक्त की गई कुछ स्त्रिया मरियम जो मग्दलीनी कहलाती थी योअन्ना जिसका पति खोजा हैरिदेश के दरबार में भंडारी था और सुसन्ना गलील के शासक हैरोदेश ने यहुन्ना बप्तिस्मा देने वाले को बंदी ग्रह में डलवा दिया क्योंकि योअन्ना ने उसके द्वारा अपनी भावी से विवाह की निंदा की थी का हो जब हम लोग नाइन अगर के द्वार पर पहुंचें तब लोग एक अर्थी को लेकर जा रहे थे मरा हुआ व्यक्ति एक विद्वा का एक लौता पुत्र था जब येशु ने उस विद्वा की तरफ देखा उनका हेल्दय दया से भर उठा उन्होंने कफन उठाया और कहा ए नौजवान मैं तुमसे कहता हूं उठो और मरा हुआ योग उठ बैठा येशु ने उसे उसकी माँ को सौंप दिया उनसे पूछो क्या आप वही हैं जिनके आने के विशे में यहुन्ना ने प्रचार किया था या फिर हम किसी और की प्रतीक्षा करें गुरुजी गुरुजी यहुन्ना बप्तिस्मा देने वाले ने हमें ये पूछने भेजा है क्या वही है जो आने वाले थे या हम किसी और के आने की प्रतीक्षा करें जो कुछ तुमने देखा और सुना जाकर यहुन्ना से कहो अंधे देख सकते हैं लंगडे चल सकते हैं धन्य है वे लोग जो मुझे पर संदेह नहीं करते हैं क्रुपया मुझे उठा लीजिए आजाओ मेरे कंदेपे अब तुम देख सकते हो हाँ मैं येश्य को देख सकता हूँ एक बीज बोने वाला बीज बोने निकला बोते हुए कुछ बीज मार के किनारे गिरे और रौंट डाले गए और पक्षियों ने उन्हें चुग लिया और कुछ पत्रीली भूमी पर गिरे जब वो उगे तो पानी न मिलने के कारणवे सब मुर्चा गए और कुछ जाडियों के बीच में गिरे जाडियों ने साथ साथ बढ़कर उन्हें दबा दिया परंतु कुछ बीज अच्छी भूमी पर गिरे और सभी पौदों ने उग कर फल लिया प्रत्य एक ने सौ गुना गुरुजी जब भीड जमा होती है तो अब उधारणों में क्यों बाते करते हैं परमेश्वर के राज्य के रहसियों का ग्यान तुम्हें दिया गया है परंतु औरों को उधारणों में सुनाया जाता है क्योंकि वो देखते हुए भी नहीं देख पाते और सुनते हुए भी नहीं समझते इस उधारण का रथ ये है बीज परमेश्वर का वचन है मार्क के किनारे गिरे बीज उन्हें दर्शाते हैं जो वचन सुनते हैं पर शैतान आकर उनके मन में से वचन चुरा लेता है ताके वे विश्वास करके कहीं मुक्ति न पालें पथरीली भूमी पर गिरे बीज उन्हें दर्शाते हैं जो वचन सुनकर आनंद से ग्रेण करते हैं पर जल नहीं पकड़ पाते हैं। और परीक्षा की घड़ी आने पर टिक नहीं पाते हैं जाडियों में गिरे बीज उन्हें दर्शाते हैं जो वचन सुनते हैं परंतु जीवन की चिंताओं धन मोह वा भोग विलास में फसने से उनके फल कभी नहीं पकते वे बीज जो अच्छी भूमी पर गिरें उन लोगों के प्रतीक हैं जो वचन सुनकर उसे भले और आज्याकारी मन से ग्रहण करते हैं और फल्वंत होने तक उन्हें समाले रखते हैं है दिया जला कर कोई बरतन से नहीं डहाकता और नहीं खाट के नीचे रखता है बलक kilo के उसे डीवार पर रखता है ताक्ए भीतर आने वालों को उससे प्रकाश मिलें जो कुछ छिपा है वो बाहर लाया जाएगा, और जो ठका है उसे ढूंड कर प्रकाश में लाया जाएगा, इसलिए सचेत रहो कि तुम कैसे सुनते हो, क्योंकि जिसके पास है उसे और दिया जाएगा, और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा, जो उसके पा एक दिन प्रभु येशु अपने शिश्यों के साथ एक नाव पर बैठे और उनसे कहा आओ हम जील के पार चलें नाव चल रही थी और येशु सोगे अनसे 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 फिरी थी घड़すान जी येश स्वामे, स्वामे, प्रभु येशू, हम नाशुए जाते हैं, हमें लेहरे खेर रही है, हम ढूप जाएंगे, हमें बचाईए कहां गया तुम्हरा विश्वास और वेकर आसिन्यों के देश पहुँचे, जो जील के पार गलील के सामने था येशू, परमपरधान परमिश्वर के पुत्र, आप मुस्से क्या चाहते हैं, मैं आपसे विंति करता हूँ, मुझे दंड ना दे क्या नाम है तुम्हारा सेना, प्रभु विंति करते हैं, हमें दरख कुंड में ना भेजे, पर सुवरों के उस जुंड में भेज दे और दुष्टा आत्माएं उसमें से निकल कर, सुरों ने समा देना यहां से चला जा, हे जादुगर, हमें छोड़ते, यहां से दूर चला जा, हमें छोड़ते, यहां से चला जा आप जहां जाएंगे, मैं भी साथ चलूँगा, मुझे अपने साथ आने दे घर लोट जाओ, परमेश्वर ने जो किया है वो बताओ प्रभु येशु वो उनके शिश्व भीर से अलग होने के लिए बैच सिता पहुचे पर भीर को इसका पता चल गया, तो वो प्रभु के पीछे हो ली शाम को पत्रस ने कहा, स्वामी, इन लोगों को भेज दें, कि वे आसपास के गावों और बस्तियों में जा कर अपने लिए भोजन और रहने की जगे ढूंड सकें, ये एक सुनसान जगे है तुम स्वायम इनके भोजन का प्रबंध करो लेकिन हमारे पास के विल पाँच रोटियां और दो मच्छिया ही है धन्य है आप प्रबु परमेश्वर त्रिष्टी के मालिक जो धर्ती पर अन्य उप जाते हैं ये तो जमरकार है विश्वास नहीं है हुआ है प्यूil्म करते हैं लोग मेरे बारे में क्या कहते हैं? कई आपको योहन्ना बब्तिस्मा देने वाला कहते हैं, तो कोई आपको एलिया भी कहते हैं, और कितनों का तो ये कहना है कि कोई प्राचीन भविश्य वक्ता फिर जी उठे हैं, तुम क्या कहते हो, तुम बताओ कौन हूँ मैं? आप परमेश्वर के मसी हैं, तुम ये बात किसी से न कहना, मेरे लिए आवश्य है कि मैं दुख उठाओं, तिरे स्कृत किया जाओं, और जान से मार डाला जाओं, परन्तु तीसरे दिन म्रितकों में से जी उठाओं, पर स्क्राओं, बतारे किम्याद्थ ए। क्या तुम में से कोई मेरे साथ हाएगा मैं आपके पीछे चलोंगा गुरूजी पर पहले जाके अपने घरवालों से विदा ले लूँ जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता वो परमेश्वर के राजी की योग ये नहीं यदि कोई मेरे साथ चलना चाहता है तो वो स्वयम से इंकार करे और प्रती दिन अपना क्रूस उठा कर मेरे पीछे हो ले क्योंकि जो कोई अपने प्राण बचाना चाहेगा वो उसे खोएगा और जो कोई मेरे लिए अपने प्राण खोएगा वो उसे बचाएगा यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त कर अपने प्राण खो दे तो क्या लाब जो कोई मुझते और मेरी शक्षाओं से लजाता है तो मैं भी अपनी और पिता की वस्वर्ग दूतों की महिमा सहिर जब आउंगा तो उस मनुष्य से लजाऊंगा सच कहता हूँ यहां कुछ ऐसे भी हैं कि जब तक परमेश्वर का राज जुन्न देख लें मृत्यू नहीं देखेंगे तब प्रभु यशू यहुन्ना याकूब और पत्रस के साथ पहाड़ पर प्रार्थना के लिए गए प्रार्थना के दौरान उनके चहरे का स्वरूब बदल गया और वस्त्र सफेद होकर जग मगाने लगे अचानक स्वर्गिय महमा से परिपूर्ण भविश्यवक्ता मूसा और एलिया प्रभु यशू से बातें करने लगे आप परमेश्वर का उद्देश पूरा करेंगे आपके मृत्यों यरुशलम में होगी जाते समय पत्रस ने प्रभु यशू से कहा पत्रस ये कही रहा था के एक बादल ने उन्हें घेर लिया और शिश डर गए और बादलों से आवाज आई ये मेरा पुत्र है जिसे मैंने चुना है इसकी सुनू गुरु जी गुरु जी कृपा करके मेरे बेटे को देखिए दया करके उसकी सहायता कीजिए ये मेरी अकेली संतान है मैंने आपके चेलों से दुष्ठात्मा निकालने की विंति की पर तुवे से ना निकाल पाए ए अविश्वासी और हठीले लोगों मैं तुम्हारे साथ कब तक रहूं और तुम्हें सहता रहूं अपने पुत्र को यहां लाओ चरी देख से खिएिए धर दुम्हें हुष्छे पुम्हें पुम्हे यह मैंने मैं झाल झाल अरे इसका चहरा भी ठीक हो गया विश्वास नहीं होता हमें प्रार्थना करना सिखाएं जैसे यहुना ने अपने शिश्यों को सिखाया तुम इस तरह प्रार्थना करो हे हमारे पिता आप जो स्वर्ग में है आपका नाम पवित्र माना जाए आपका राज्या है आपकी इच्छा जैसे स्वर्ग में वैसे ही प्रित्वी पर भी पूरी हो हमारी प्रतिदिन की रोटी आज हमें दें हमारे अपराधों को क्षमा करें जैसे हमने अपराधियों को क्षमा किया है और हमें परिक्षा में न पढ़ने दें परंतु बुराई से बचाएं मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा धूंडो तो तुम पाओगे खट-खटा हो तो तुम्हारे लिए द्वार खोला जाएगा क्योंकि जो मांगता है उसे दिया जाता है और जो ढूंगता है वो पाता है और जो खट-खटाता है उसके लिए द्वार खोला जाता है तुम मेंसे ऐसा कौन पिता होगा जो अपने पुत्र को रोटी मांगने पर पत्थर देगा या पानी मांगने पर उसे जहर देगा जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो तो तुम्हारा परमपिता परमेश्वर अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यों न देगा मैं कहता हूँ अपने प्राणों की चिंता न करो कि हम क्या खाएंगे और ना ही अपने शरीर की क्या पहनेंगे क्योंकि प्राण भोजन से बढ़कर है और शरीर वस्त्र से बढ़कर पक्षियों पर द्यान दो वे न बोते हैं न ताटते हैं और नहीं उनके कोई भंडार है फिर भी परमेश्वर उन्हें खिलाता है और तुम तो पक्षियों की तुल्ला में कहीं बढ़कर हो तुम में से कौन जिन्ता करके अपनी आयू बढ़ा सकता है जब तुम ये छोटा सा काम नहीं कर सकते तो बग्य जिन्ता क्यों करते हो इन फूलों को देखो ये कैसे बढ़ते हैं वे किसी तरह का परिश्रम नहीं करते राजा सुलेमान इन में से एक के समान भी सुन्दर वस्तर न पहन सका यदि परमेश्वर मैदान की घास को सजाते जो आज है और कल आग में छोंकी जाएगी तो निश्चा ही वो तुम्हें भी वस्तर पहनाएंगे हे अल्प विश्वासियों हमारे विश्वास को बढ़ाएं यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी होता तो तुम इस पेड़ से कहते के जड़ से उखड़ कर समंदर में जा लग तो ये तुम्हारी बार मान लेता पाप में पढ़ने की परिक्षा अवश्य आती है परंतो अफसोस जिसके द्वारवे आती है जो किसी के लिए पाप का कारण बनता है उसके लिए यही ठीक है कि उसके गले में भारी पत्थर लटका कर समुद्र में डाल दिया जाए परमेश्वर का राजी किसके समान है वो ऐसा है एक मनुष्य राई का दाना लेकर अपने खेत में बोता है और वो पौधा बढ़कर पेड़ बन जाता है और पक्षी उसकी डालियों पर घोसला बनाते है मुझे नहीं पता यह क्या कह रहा है तुम चुंगी लेने वालों और अन्य पापियों के साथ क्यों खाते पीते हो स्वस्ति लोगों को बैदी कि आवशक्ता नहीं होती परंतु रोगियों को है जो बहिश्कृत है मैं उनको पश्चाताप का संदेश देने आया हूँ सम्मानितों को नहीं हमें सुर के राज्य के बारे में बताएं क्या और भी कुछ है अए मेरे लोगों बहभीत नहो परंपिता की ये इच्छा है कि तुम्हें राज्य दें अपना सब कुछ बेच कर पैसा गरीबों को दान कर दो और ऐसे बटुए बनाओ जो फटते नहीं स्वर्ग में धनी कठा करो जहां वो घटता नहीं क्योंकि कोई चोर वहां नहीं पहुँश सकता नहीं कीड़ा उसे नश्ट कर सकता है जहां तुम्हारा धन होगा वहीं तुम्हारा मन भी लगेगा हे नारी तुम अपनी बीमारी से मुक्त हुई देखो देखो ये चंदी हो गई ये तच्चमतकार है देखो ये चंदी हो गई आओ देखो पापा परमेश्वर्दी महिमा हो हफते में छे दिनों तक हम काम कर सकते हैं तो चंगाई के लिए हम इन में से किसी भी दिन आ सकते हैं मगर विश्राम के दिन नहीं अरे कप्तियों क्या विश्राम के दिन तुम में से हर कोई अपने गधे या बैल को खोल कर उन्हें पानी पिलाने नहीं ले जाता और यहां पर यह स्त्री जो अब्राहम के बंचते हैं जो 18 वर्ष तक शैतान के बंधन में थी क्या विश्राम के दिन उसे मुक्ट करना उचित न था है उत्तम गुरुजी अनंत जीवन पाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए तुम मुझे उत्तम क्यों कहते हो कोई भी उत्तम नहीं पर मेश्वर के सिवा तुम आज्याएं तो जानते हो यह विचार न करना हत्या न करना किसी पर जूटे आरोप न लगाना अपने माता-पिता का आदर करना परन्तु ये सभी आग्याएं तो मैं बच्पन से ही मानता आया हूँ तुम्हारे लिए भी एक काम करना वश्चक है अपना सब कुछ बेचकर धन गरीबों को बाट दो तुम्हें स्वर्ग में धन मिलेगा फिर मेरे पीछे हो लो मगर हम तो व्यापारी हैं बहुत धन्वान धन्वान का परमेश्वर के राज में प्रविश कितना कठिन है धन्वान के लिए परमेश्वर के राज में प्रविश मुश्किल है जबकि उंट का सूई के नाके से निकलना सहज है तो फिर कौन मुक्ति पा सकता है? जो मनुष्य के लिए संभव है, वो परमेश्वर के लिए संभव है वास्ता में कहा होगा ये? परमेश्वर का राजी? परमेश्वर का राजी प्रकट रूप से नहीं आता कोई ये नहीं कह सकता कि देखो ये यहां है या वहां है क्यूंकि परमेश्वर का राजित तुम में है वो समय आएगा जब तुम परमेश्वर के पुत्र के आगमन का दिन देखना चाहोगे पर देखना पाओगे जैसे बिजली आकाश के एक ओर से दूसरी ओर तक प्रजवलित होती है वैसे ही परमेश्वर का पुत्र भी प्रकट होगा परन्तु पहले उसे बहुत दुख उठाना होगा और इस युक के लोग उसका तिरस्कार करेंगे आकाश और प्रित्वी का टल जाना सहजे परन्तु परमेश्वर के वचन का एक शब्द निश्फलना होगा मैं कहता हूँ जो तुम देखते और सुनते हो बहुत से भविश्वक्ताओं और राजाओं ने देखना और सुनना चाहा परन तु ऐसा न कर सके हम क्या करें धर्म शास्त्र क्या कहता है इसका क्या अर्थ है तुम अपने प्रभू परमेश्वर को संपूर्ण रधय संपूर्ण प्राण संपूर्ण सामर्थ्य संपूर्ण मन से प्रेम करो पढ़ोसी को अपने समान प्र तब डाको ने हमला किया और लूट कर उसे अधमरा छोड़ कर चले गए तब एक धर्मगुरू वहां से गुजरा और उसे देखकर वहां से कत्रा कर चला गया इसी प्रकार एक पुरोहिब भी वहां से निकला, पास आया, उस व्यक्ति को देखा और मूँ पहेर कर चला गया परन्तो एक दलित ने मार्ग से गुजरते समय उस घायल मनुश को देखा और उसका हिर्दय दया से बार गया उसने घायल के पास जाकर घावों को साफ किया, फिर उसे अपनी सवारी पर बैठा कर वो एक सराय में ले गया, जहां उसकी सेवा टहल की दूसरी दिन मालिक को कुछ रुपए दे कर उसकी देखभाल करने को कहा और कहा जो कुछ खर्च आएगा, मैं लोटने पर तुम्हें दे दूँगा इन तीनों में से किसने डाकूँ द्वारा लुटे व्यक्ति से अच्छे पडोसी का फर्ज निभाया जिसने उस पर दया की फिर तुम भी यही करो बच्चों को मेरे पास आने दौरोंने मना मत करो क्योंकि परमेश्वर का राज याइसूं का ही है मैं तुम से सच कहता हूँ जो कोई परमेश्वर के राजी को इस बालक की तरह ग्रह नहीं करता वो उसमें कभी प्रवेश्वर करेगा जो कोई मेरे नाम से इस बालक का स्वागत करता है मेरा करता है जो मुझे स्वीकार करता है मेरे भेजने वाले को करता है तुम में सबसे छोटा ही सबसे महान है जो में सबसे प्रवेश्वर करता है यहां क्या हो रहा है कौन जा रहा है नासरत के येश्व यहां से जा रहे है येश्व प्रभू येश्व येश्व दाउद की संतान मुझ पर दया करें मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ मैं फिर से देखना चाहता हूँ तो देखो तुम्हारे विश्वास ने तुम्हें चंगा किया मैं देख सकता हूँ मुझे दिखाई पड़ रहा है मैं देख रहा हूँ येश्व यरुशलन जाते समय हर जगे प्रभु येश्व को भारी भीड मिली लोग उनसे उद्धार का मार्ग और परमेश्वर के राज्य के बारे में और जानना चाहते थे ये मनुश्य भ्विष्वकता है मेरे प्रभू और स्वामी मुझे बचाईए ये प्रभु हमें बचाए प्रभु की स्तुति हो हमें सची राज काईये प्रभु ενे के लोगोंने प्रभु येश्व को अपने प्रभु और स्वामी के रूप में स्वीकार करना प्रारम कर दिया दर्शन को उत्सुक यरी हो नगर में जकई नाम का चुंगी लेने वाला येशु को देखने के उत्सुक्ता में पेड़ पर चल गया जकई जल्दी नीचे उत्रो क्योंके आज मुझे तुमारे घर थैरना है मेरे घर उसके घर को थैरेगा कि शकाई ये शुको कैसे जाता है कि अगर अगर कि अगर कि अगर कि संपत्री का आधा भाग गरीबों को दे दूँगा अगर मैंने किसी को ठगा है तो मैं उसे चार गुना लोटा दूँगा कर अगर कर अगर कर अगर कर अगर मैं नहीं मान सकता कि एक चुंगी लेने वाला पैसा वापस करें असंभल आज इस घर में मुक्ति आईए ये मनुश्य भी इब्राहिम के वंचते ही है मैं खोए हुएं को ढूंडने और उनका उद्धार करने आया हूँ सनो हम येरुशलम जा रहे है जहां मेरे विश्य में की गई भविश्वक्ताओं की हर भविश्वारी पूरी होगी मुझे अन्य जातियों के हाथ सौपा जाएगा वे मेरा उभास करेंगे मुझे अपमानित कर मुझ पर थूकेंगे कोड़े लगाएंगे और मार डालेंगे और उन्हें अपना राजा मान दिया गुरू अपने शिश्वों को आज्या दे कि वे शांत्रा हैं मैं कहता हूँ यदि ये चुप रहे तो स्वयम ये पत्थर चिल्ला उठेंगे सब को आशीश मिले प्रभु येशू यरुशलेम के निकट पहुंचे उन्होंने उसे देखा और रो पड़े भला होता यदि तु आज अपनी शांती का मार्ग जान लेता परन्तु तु इसमें असा फ़ल रहा वे दिन आएंगे जब तेरे शत्रों मोर्चा बांध कर तुझे घेर लेंगे और चारों और से तुझ पर प्रहार करेंगे इन ही दीवारों के बीश तुझे तबाह कर देंगे तुझे और तेरे लोगों को और वो पूरी तरह तेरा सर्वनाश करके रहेंगे क्योंकि तुने अपने अनुग्रह के समय को नहीं पहचाना येरुशलम का पवित्र मंदिर आराधना का स्थान होने के बजाए व्यापार का केंद्र बन चुका था पाच वित वीस इक में चुक से वीजपान स्रीम पहच नंत फ्यारंव स्की करोचा है पाचल से सर्वाच अच नंके तस भ्यारमथ तेकचौह अच जोग्रा पनमदर कर रहे हो तान में ऐस पिरशी एककाई आरे तेरीम चोई हम खेश भीज़शल में। यह लिखा है मेरा घर प्रार्तना का घर होगा परंतो तुम ने उसे डाक्वों की खो बना दिया यह मेरे चानवरों को भगा रहा है रोकों से रोकों से कुछ राजनीतिग्यों और धर्म गुरुओं में प्रभु येशु के प्रति विरोधु करने लगा क्योंकि लोग उन्हें राजा मानने लगे मैंने तो सुना है कि बहुत सो लोगों ने उसे अपना राजा मान लिया है राजा बिकारियों विश्यां और चोरों का उसके समान हमने बहुत देखे वे आके अपने दावी करके चले जाते हैं लोग भूल जाते हैं अनजान मत बनो उसके अनुयाई प्रते दिन बढ़ रहे हैं उसकी सराहना करते हैं लोग और सोचते हैं कि वो राजा है मैं आपको चेतावनी देता हूँ कि अगर इस आदमी ने और शांती भंकी तो आप ही जिम्मेदार होंगे शायद ये सही कहते हैं हमें गलीली का सामना करना होगा और जैसे जैसे धर्म गुरूओं शास्तियों के पाखंडी वर्ग के प्रती येशु का तिरसकार बढ़ने लगा यहूदियों में उनके अनुयाई भी बढ़ने लगे दूसरी तरफ उन लोगों का भी विरोध बढ़ा जिनके उन्होंने आलोचना की थी प्रभू येशु ने मंदिर में एक निर्धन विद्वा को दो तांबे के सिक्के डालते देखा ज्यादा नहीं दे सकती मैं कहता हूँ इस निर्धन विद्वा ने सबसे ज्यादा दान दिया है क्योंकि दूसरों ने अपने बहुत से धन में से थोड़ा सा दिया है परम तो इसने गरीब होते हुए भी अपनी सारी जीविका और पूंजी दे दी हमें बताईए आपको ऐसा कहने का क्या अधिकार है किसने दिया आपको ये अधिकार अब मैं तुमसे एक प्रशन पूछता यहुन्ना को बबतिस्मा देने का अधिकार परमेश्वर से मिला था या मनुष्य से हम क्या उतर दें यदि परमेश्वर की ओर से कहेंगे तो वो कहेगा तुमने यह अन्ना का विश्वास क्यों नहीं किया और यदि मनुष्य की ओर से कहें तो यह भीड हमें पथरवा करेगी क्योंको यह सब यहुन्ना को भविश्वक्ता मानते हैं हमें नहीं मालूम यह अधिकार कहां से मिला तो मैं भी तुम्हें नहीं बताता कि मैं यह सब कुछ किस अधिकार से करता हूं एक बार एक मनुष्य ने अंगूर की बारी लगाई उसे ठेके पे देकर लंबे समय के लिए कहीं चला गया जब अंगूरों को इकठा करने का समय आया तो उसने अपने एक दास को भेजा कि फसल में उसका हिस्सा उसे मिल सके परंतु ठेके दारों ने उसे पीट कर खाली हाथ भगा दिया तब उसने दूसरे दास को भेजा पर ठेके दारों ने उसे भी पीटा और अपमानित करके उसे भी खाली हाथ लोटा दिया तब उसने तीसरे दास को भेजा किन्तु ठेकेदारों ने उसे मार पीट के बाग के बाहर धकेल दिया तब अंगूर बारी के मालिक ने अपने मन में सोचा अब मैं क्या करूं? अब मैं अपने प्रिय पुत्र को भेजूंगा अवश्य ही वे उसका आदर करेंगे परंतो ठेकेदारों ने उसे आते देखकर आपस में कहा ये तो मालिक का पुत्र है उसे मार डालें तो ये जैदाद हमारी हो जाएगी हमें और बताएं उन्होंने उसे बारी के बाहर निकाला और मार डाला अब देखो मालिक उन ठेकेदारों के साथ क्या करेगा वो आकर उनको मारेगा और अंगूर की बारी दूसरे को देदेगा तो इस वचन का क्या अभी प्राय है जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा जान नकार दिया वही पत्थर सबसे श्रेष्ट सिद्ध हुआ जो कोई इस पत्थर पर गिरेगा वो चक्राचूर हो जाएगा और यदि ये पत्थर किसी पर भी गिरेगा तो उसे पीस कर रख देगा गुरू जी हम जानते हैं कि आप जो कहते हैं सिखाते हैं वो सही है हम जानते हैं कि आप मनुष्य के पत पर ध्यान नहीं देते मगर मनुष्य के लिए परमेशुर की मर्जी का सत्य सिखाते है बताएं, रोमी समराट को कर देना हमारे लिए क्या नियम के अनुसार है या नहीं है प्रभू साफधान वो आपको फसाना चाहते है मुझे एक चांदी का सिक्का दो इस पर किसका चित्रो नाम अंकित है? राजा का तब जो राजा का है, वो सब राजा को दो जो परमेश्वर का, वो परमेश्वर को दो तुम्हारा इस विशे में क्या उत्तर है? तब अख्मीरी रोटी का पर्वन ने कटाया जिसे फसेह का पर्वन कहते हैं और प्रभु येश्व ने शिमौन पत्रस और यहुन्ना को फसेह का भोजन तयार करने पहले ही भेज दिया मेरी बड़ी इच्छा थी कि दुख भोगने से पहले ये फसेह का बोश्च तुम्हारे साथ खाऊं मैं तुमसे कहता हूँ पर्मेश्वर के राज में इसका ओदेश पूरा ना होने तक मैं इसे नहीं खाऊंगा धन्य है आप प्रभु पर्मेश्वर स्रिष्ठी के मालिक जो अंगूर की बेल पर फल लाते हैं इसे लो और आपस में बाट लो मैं तुमसे कहता हूँ कि जब तक पर्मेश्वर का राज जना आ जाये मैं अंगूर का रस नहीं पियूँगा धन्य है आप प्रभु पर्मेश्वर स्रिष्ठी के मालिक जो धर्थी पर अन्नुप जाते हैं यह मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है मेरी याद में ऐसा ही किया करो यह प्याला मेरे लहू में नई वाचा है जो तुम्हारे लिए बाहाया जाता है पर देखो मुझे पकड़वाने वाला मेरे साथ हिसी में इस पर है मेरी मृत्य तो निश्चित है जैसा कि पर निश्वर ने ठैराया है पर अफसोस उस पर जो मुझे पकड़वाया यह नहीं हो सकता यह कोई नहीं होता असंभाव कौन है वो तो के बास प्रभू यह असंभाव तुम में सबसे बड़ा सबसे छोटे की तरह बने और अगुआ सेवक के समान बड़ा कौन है वो जो भोजन पर बैठा है यह वो जो सेवा करता है हाँ वही जो मेस पर बैठा है परन्तु मैं तुम्हारे बीच सेवक की तरह हूँ मेरी सभी परिक्षाओं में तुम मेरे साथ रहे और जैसा मेरे पिता ने मुझे राज्य करने का अधिकार दिया यह अधिकार में तुम्हें देता उँ तुम是我 मेरे राज्य में मेरी मेज पर भॉजन करोगे और तुम सिंगासनों पर बैठकर इसराहिल के बारह गोत्रों पर राज्जी करोगे तब तो कोई धोके बास नहीं शिमॉन, शिमॉन, सुनो शैतान तुम सब की परिक्षा लेना चाहता है कि अच्छे को बुरे से अलग करें जैसे किसान गेहूं को भूसी से अलग करता है परंतु मैंने प्रार्थना किये कि तुम्हारा विश्वास न डगमगाए और जब तुम मेरी और लोटो तो अपने भाईयों को डारस बंदाना प्रभू, मैं आपके साथ बंदी गिरह जाने के लिए और मरने को भी तैयार हूं मैं कहता हूं पत्रस कि आज मुर्गे के बांग देने से पहले तुम तीम बार इंकार करोगे कि मुझे नहीं जानते मैंने तुम्हें बिना बटूए जोली और जूते के भीजा तो कोई कमी हुई नहीं, कोई कमी नहीं अब जिसके पास बटूआ या जोला हो वो उससे ले ले और जिसके पास तलवार ना हो वो अपने कपड़े बेच कर खरीद ले मैं कहता हूँ, धर्म शास्त्र में लिखा है वो अपरादियों में गिना जाएगा और मेरे विशे में लिखा सब पूरा हो रहा है देखिए, यहाँ दो तलवार है प्रभू बहुत है और प्रभू येशु से छुटकारा पाने के लिए धर्म गुरुओं की एक सभा हुई तब शैतान यहुदा इस क्रियोती में समा गया जो बारा शिश्यों में से एक था उसने धर्मिक गुरुओं के साथ मिलकर प्रभू येशु को पकड़वाने का शर्यंत्र रचा प्रार्थना करो ताके तुम परीक्षा में न पढ़ो यहुदा इस क्रियोती ने केवल तीस चांदी के सिक्कों के लिए प्रभू येशु से विश्वास गहत किया प्रभू येशु जानते थे के मानव जाती के पापों के लिए उनके प्राण देने की घड़िया पहुँची है और वे प्रार्थना करने लगे हे पिता अगर आप जाहें तो ये प्याला मेरे पास से अटालें तो भी मेरी नहीं आपकी इच्छा पूरी हो और प्रभू येशु को सामर्थ देने के लिए एक स्वर्ग दूद प्रकट हुआ और उनका पसीना लहु की बड़ी बड़ी बूदें बन कर भूमी पर गिर रहा था तुम क्यूं सो रहे हो उठो और प्रार्थना गरो कि तुम परीक्षा में न पड़ो यहुँ कि यहुँ कि प्रार्थन यहुँ कर रहा हुँ यहुँ यहुँ क्या तुम चुम बन लेकर मुझे पकड़वा रहे हो प्रभू क्या इसे दलवार से मार दे चाओ इसे पकड़ बस बहुत हो गया मुझे डाकू समझ कर तुम तलवारें और लाठियां लेकर आया हो मैं मंदिर में हर दिन तुम्हारे साथ था तब तुमने मुझे नहीं पकड़ा यह तुम्हारे सक्रिय होने की घड़ी है जबके अंधकार का सामराज्य है हो गयचा तो कर दो गोंदर के बाकर दो सामरे हों स्वारेकरे स्वाव कर दो इस पे निग्रानी रखो तब सिपाही उन्हें पकड़ कर आंगर में लाए और यहूदियों का राजा कहकर उनका ठटा करने लगे अरे राजा के कपड़े तो देखो बता अब क्या होने वाला है क्या तू हमें बचाएगा ओ महाराज क्या तू बचाएगा यह मनुश्य वे येशु के साथ था बहन मैं तो उसे जानता थक नहीं मैंने दोनों को साथ देखा है हम तो तेरे नाकर है बड़े बंते थे अब कैसा लगता है तू भी तो उन में से एक है वो बै नहीं इसमें कोई शक नहीं कि ये मनुश्य येशु के शेट नहीं है प्रभू येशु ने मुड़कर सीधे पत्रस को देखा, तब पत्रस को येशु की वो बात याद आई, कि आज मुरगे की बांग देने से पहले तुम तीन बार मेरा इंकार करोगे. प्रभू जी, हम विंति करते हैं, कि आप अपनी महानता के अनुसार हम पर दया करें। प्रभू, जब हमारे पूर्वजों ने आपका मिरोद किया, तब आप उनसे क्रोदेते हैं। फिर भी उनका नाश नहीं किया, परंतु शबा किया, अपने अपने प्रेम, वाचा तथा विश्वासियों किता के कारण, उने उने शबा कर दिया। बोल तुझे किस ने मारा। भविश्वानी कर, अब तुझे कौन मारेगा। बस करो, ये सब बंद करो, इसे सभा के सामने ले आओ। प्रभु येशु से पूछताज के लिए, धर्म गुरुओं ने एक सभा बुलाई। हमें बता, क्या तु ही मसी है। यदि मैं बताऊंगा, तो तुम विश्वास न करोगे। यदि मैं तुम से प्रशन पूछूँ तब तुम उत्तर न दे सकोगे। लेकिन अब से मैं निश्चे ही सर्वशक्तिमान परमेश्वर के दाहिनी और बैठूँगा। तो क्या तु परमेश्वर पुत्र है। हाँ, मैं हूँ। आप मुट्र के इस ने से ही कहने का जिकाए। हमने खुद अपने कानों से सुना के इसने क्या कहा। हम इसे पिला तुसके पास ले जाएंगे। हम इसे ले चलो। दूस्टेनिए ले जादा निचाहि मागने ये चाहिए और पर उसंदक क्या उस्ताइए चलो और वे प्रभू येशु को क्रूर रोमी शासक बिलातुस के पास ले गए, जो हजारों को क्रूस पर चढ़ाने के लिए जिम्मेदार था। इतनी सुबा सुबा तुम लोग मुझसे क्या चाहते हो। हमने इसे लोगों को पहकाते हुए पकड़ा है। इसने मंदिर के बाजार में खलबल ही मचा दी। इसकी सजा क्या होगी। इसे दंड दो। मैं इस मनुष में दंड देने योगी कोई अपराद नहीं पाता। हमने इसे दोशी पाया, रोमी समराड को कर देने को मना करता है। मसिय होने का दावा करता है और राजा भी राजा क्या आप यहुदियों के राजा हैं तुमने खुद कहा इसने ये सब गलील में आर्म किया था अब यहां भी आ पहुँचा है गलील में? क्या ये मनुष्ड गलीली है? ऐसा है तो इसे राजा हेरोदेश को सौप देना चाहिए वो अभी भी यरुशिलेम में ही है ना इसे बहा ले जाओ तो अपने विशे में क्या कहते हो तुम वे कौन है जिने तुम अपना शिश्य कहते हो मैंने बहुतों से सुना है कि तुम आश्यारे कर्म भी करते हो फिर मेरे लिए भी कुछ करो महराज ये सबी लोगों को बहका रहा है और अपने आपको राजा कहता है ये मनुश्य राजा महराज इसे खुद बीटो ले जाए से बिला दूसके पास ये उसी के परांद का है आपको ये और अपको अपको ये घचो ये खुद घजड़े में जाए से जाए से पूक्स अबरी आपको ये ये खुद तो अबरी को ये खुद राज़े खुद फ़िज़े इस व्यक्ति ने म्रत्यूद अंड की योग्य कोई अपराद नहीं किया तो मैं इसे कोड़े लगवा कर चोड़े देता हूँ इस त्युहार के समय हमारे लिए आप एक आदमी को छोड़ने का अधिकार रखते हैं हमारे लिए चोड़ते हैं और इस मनुष्य को तंप हाँ हमें बरबा अचाहिए इसे क्रूस पर चड़ाओ हाँ इसे क्रूस पर चड़ाओ हाँ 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 के दिर्दूश है इसे उठाओ वो जोर जोर से चिला रहे थे कि येशु को कुरूस पर चढ़ाया जाए तो बिलातोस ने येशु को मित्य दन दिया बदले में हत्या और दंगे के लिए बंदी बरब्बा को रिहा कर दिया गया और उस पर चढ़ाने के लिए येशु को उनके हवाले कर दिया वापजा उससे दूर रहो पीछे हटो दूर रहो उससे दूर रहो येशु कुटे उससे द्युक्त येशु को औरके के लिए येशु कुटे रहो येशरने रहो फो जो रहो कि युठो एई, क्या नाम है तुम्हारा? हजूर मुझे शमॉन को रहनी कहते हैं इधार आओ तो रफ्षिया काटो तो, उसे उठाओ आगे चलो पीछे हटो छोड़ो से चलो आगे बढ़ते रहो अटो, पीछे अटो हटो पीछे हम आपके लिए रोते हैं, प्रभु जी इसे पीजिए, प्रभु जी ये रुश्लम की स्त्रियू, मेरे लिए नहीं अपने और अपने बच्चों के लिए रो जब ये लोग मेरे साथ ऐसा ब्यवार कर रहे हैं तो तुम्हारे साथ क्या कुछ ना होगा परमेश्वर आपकी सहायता करें हम आपके लिए प्राफ्थरम करेंगे हम आपके लिए खायता करेंगे राव हम्छ чего वेतिte करें एडफों, आपके सहायता बहुत करेंगे लिए हमिंद्वर मेरे लिए कि खाओ कि खाओ कि खाओ कि अप्रा का प्रगटर हो तो अँड़ अँड़ दो अँड़ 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 पर जब खखओ ... हो का लग खखओ तो को यका झाग रस सड़ी ले करो यह पिताय ने ख्यमा कर यह नहीं जानते कि ही क्या करते इसने औरों को बचाए अब अपने को बचाए यादी तू मसीह है तो अपने आपको बचा हाँ कुरूस पर से उतरा हमारे सामने भी एक आचरे कर्म करें और येशु को क्रूस पर दो चोरों के बीच लड़काया गया इस प्रकार परमेश्वर के भविश वक्ताओं द्वारा सैक्रों वर्ष पूर्व की गई भविश वानी पूरी हुई ये कपड़ा किसी मामली आदमी का नहीं मैं बताता हूँ इसका क्या करें चलो पर्चिया डाले अच्छा पुझे वाल के देखते हैं अब तुझे मिल गया अब तुझे मिल गया अब तू इसका क्या करेगा उनके सिर के ऊपर एक तख्ती लटकाई गई जिस पर लिखा था ये यहूदियों का राजा है ये ये तु यहूदियों का राजह है तो बचा ले अपने आपको कर दो कर दो कर दो झाल, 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 झाल ibaruk, झाल झाल, झाल कि अप्रूट अप्रूब चुट अप्रूब अप्रूब फिर हमें और अपने आपको बचा ले। क्या तुम परमेश्वर से नहीं ड़ते। उनको वही सजा मिल रही है जो हमें मिली। पर इनका तु कोई उप्रान नहीं है। मुझे याद रखना येशु जी जब आप अपने राज्य में आएंगे। मैं वजन देता हूँ। कि तुम आज ही स्वर्ग में होगे। मेरे साथ। दो पहर हो जुकी थी और तीन घंटे तक सारे देश में अंधकार छाया रहा। तुम आप अपने पूर्ग में अंधकार रहा हुआ। और मंदिर का पर्दा उपर से लेकर नीचे तक खट गया। आपके हाथों में मैं अपनी आत्मा सौंकता हूँ। सैनिकों के सूबेदार ने ये देखकर परमेश्वर की बढ़ाई करते हुए कहा। परमेश्वर की महिमा हूँ। निश्चय ही ये एक धर्मी मनुष्य थे। धर्मिक सभा के एक नेक सतस्य अर्मतिया के यूसुफ ने जो इस कारे से सहमत नहीं था जाकर पिलातुस से अनुमत ली के प्रभु येश्व की लोथ को विश्राम के दिन से पहले ही कबर में रखा जा सके। झाल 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 शमा कीजिए हम प्रभु की लोथ के पीछे पीछे आ रहे थे। आप सब ही आ सकते हैं मगर चले विश्राम दिन शुरू होने वाला है। झाल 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 रविवार की सुबह दड़के ही स्त्रियां सुगंधित वस्तुएं तयार करके गबर पर आई। उन्होंने कबर से पथर को लुड़का हुआ पाया। और जब वे अंदर गई तो प्रभु येशु की लोथ वह नहीं थी। तुम जिवित को मरे हों में क्यों धूंबती हो। वे यहां नहीं हैं पर जी उठे हैं। तुम्हें याद है कि गलील में उन्होंने क्या कहा था। वे पापियों के हाथ पकड़वाए जाएंगे। खुरूस पचरहाए जाएंगे। और तीसरे दिन जी उठेंगे। सुनो, कापरी का पथर युडगा हुआ था। हम अंदर गए। पर हमारे प्रभु का शव वहां नहीं है। क्या प्रभु का शव नहीं है। और दो मनुश्य हमें दिखे। स्वर्प दूद चमकते। सूर्य समान। और हमसे यह कहा। तुम जीवित को मृतकों में क्यू ढूंगती हो। यह सच है। विश्वास केजिए। विश्वास केजिए। हमने उनको देखा। आप भी जाकर देखे। पप्रखाली है। प्रभु वहां नहीं है। पत्रस आप हमारा विश्वास करें। प्रभु यशू दो शिश्वास पर प्रकट हुए। और वे उत्साह भरे अपने साथियों के पास गए। प्रभु सच में जी उठे है। वे पत्रस को दिखाई दिये। हम जब रास्ते में थे। उन्हें नहीं पैचान सके। पर रोटी तोड़ने पर ही हमने उन्हें पैचाना। इम्मा उस में वे वहां कैसे पहुच गए। तुम्हें शानती मिले। तुम क्यों इतनी चिंतित हो। तुम्हारे मन में शंका क्यों उठ रही है। देखो, मेरे हाथ और मेरे पाउं, और जान लो कि ये मैं ही हूँ। मुझे छूओ तो पहचान लोगे। क्योंकि आत्मा के हड़ी और मास नहीं होता जैसा मुझे में देखते हो। मैं यही बाते तो करता था जब तुम्हारे साथ था। कि मेरे विश्य में मूसा की व्यवस्था भविश्वक्ता के लेखों और भजन संहिता में लिखा सब पूरा होना था। यही तो लिखा है कि मसीह को दुख उठाना और तीसरे दिन व्नितकों में से जी उठना है। उनके नाम से पश्चाताप और पापक्षमा का संदेश यरुशलम से लेकर सारे संसार में प्रचारित किया जाएगा। तुम इन सब बातों के साक्षी हो। और मैं स्वयम अपने पिता का वचन तुम्हारे लिए पूरा करूँगा। स्वर्ग से सामर्थे पाने तक यरुशलम में ही प्रतीक्षा करते रहना। स्वर्ग और पृत्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है। इसलिए जाकर सब जातियों की लोगों को शिष्य बनाओ। और उन्हें पिता, पुत्र और पवित्रात्मा के नाम से बबतिस्मा दो। और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्या दी हैं, मानना सिखा। और देखो, मैं जगत के अंध तक सदेव तुम्हारे साथ हूँ। हजारों साल पहले पवित्र शास्त्र में भविश्य वक्ताओं ने लिखा की परमेश्वर पापियों को बचाने और अपने साथ मेल मिलाप करने के लिए मसी को भेजेंगे। येश्व का जीवन सपस्ट रीती से ये बताता है कि वो वही उद्धार करता है जिन्हें भेजने के लिए परमेश्वर ने वचन दिया। भविश्य वक्ता यशाया ने कहा कि एक कुमारी गर्भवती होंगी और एक पुत्र को उत्पन्न करेंगी। और ऐसा ही हुआ भी परमेश्वर के सामर्थ्य से मर्यम जो एक कुमारी थी घर्भवती हुई और उन्होंने इश्व को जन्म दिया। जैसा शास्त्रवचन में लिखा है। दंड स्वयम सहा। उन्होंने मृत्यकों में सिज्जी उठने के द्वारा ये प्रकट किया कि उनकी सामर्थ्य मृत्यू की सामर्थ्य से कहीं ज्याता है। येशु जो मसी हैं, उन्होंने कहा कि मेरे पास अपने प्रान देने की भी समर्थ्य हैं, और साथ ही उसे वापस लेने की भी। उनका जीवन बिलकुल ऐसा था जैसा भविश्य वक्ताओं ने मसी के विशह में लिखा था। इस बात का पक्का प्रमान कि परमेश्वर का वचन पूनत, पवित्र, सत्य और कभी ना बदलने वाला है। येशु ही परमेश्वर का वचन हैं, परमेश्वर येशु के द्वारा अपने आपको लोगों पर प्रकट करते हैं। येशु हमें परिपून जीवन देने आए। आदि में परमेश्वर ने आदम और हव्वा की रचना की थी, ताकि वे उनकी उपस्थिती में आनंद से रह सकें। लेकिन उन्होंने परमेश्वर पर अविश्वास किया और उनकी आग्या को नहीं माना। उस लज्जा जनक कार्य ने उन्हें परमेश्वर से दूर कर दिया। पवित्र शास्त्र में लिखा है कि सभी मनुष्यों ने पाप किया है और पाप का परिणाम मृत्यु है। जो लोग पाप करते हैं, वो परमेश्वर के साथ संगती नहीं कर सकते। जिस प्रकार परमेश्वर ने एक मेंधा अबराहम के पुत्र की जगे मरने के लिए उपलब्द कराया, इसी प्रकार परमेश्वर ने येश्व को आदम के वन्शचों की जगे मरने के लिए भेजा। उन्होंने ये इसलिए किया कि जो कोई भी यीशु पर विश्वास करते हैं, वो उनकी उपस्थिती में आ सकते हैं. इसलिए जो यीशु के पीछे चलते हैं, वे पाप के दंड से छुटकारा पाकर सदैव परमेश्वर के साथ रहेंगे. जब यीशु मुर्दों में से जी उठे तो उन्होंने अपने चेलों से कहा, हर राष्ट्र में मेरे नाम से लोगों में ये प्रचार किया जाएगा कि परमेश्वर उनके अपराद ख्षमा करते हैं, जो अपने पापों को छोड़ कर उनकी ओर फिरेंगे. यीशु ने ये भी कहा कि परमेश्वर पवित्रा आत्मा को भेजेंगे कि वे उनके चेलों के साथ रहें और उन्हें सामर्थ्य दें कि वे परमेश्वर के मार्ग पर चल सकें. जब एक पापिन स्त्री ने अपने पापों से मन फिराया और यीशु के पीछे चलना शुरू किया, तब यीशु ने उससे कहा तेरे पाप ख्षमा हुए, तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया. यीशु ने कहा जब लोग पूर्ण सच्चाई से परमेश्वर से प्रेम करते हैं, तो उसका प्रमान है कि परमेश्वर ने उनके अपराद ख्षमा किये। जो यीशु के शिश्य बनने का निरने लेते हैं, वे यीशु के साथ अपने संबंद की शुरूआत इन शब्दों को नहीं माना और आपके विरुद्ध पाप किया। मैं धन्यवाद देता हूं कि आपने यीशु को मेरी जगे क्रूस पर मरने के लिए भेजा और वो तीसरे दिन जी उठे। मैं धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने मेरे पापों का दंड सहा। मैं आपके मार्क पर चलना चाहता हूं और यीशु को अपने उधार करता और प्रभु के रूप में ग्रहन करना चाहता हूं। मैं धन्यवाद देता हूं कि आपने मेरे पापों को क्षमा किया और हमेशा के लिए अपने साथ अपने राज्य में रहने के लिए द्वार खोल दिये। मैं विनंति करता कि अपना पवित्रा आत्मा मुझे दें ताकि वो मेरे साथ रहे और मुझे आपका मार्ग दिखाए वो मुझे सामर्थ्य दे ताकि मैं अपने पूरे मन से आपसे प्रेम रख सकूं ताकि मैं ऐसा जीवन जीऊं जो आपको पसंद हो और इस दुनिया में हर जगे लोग आपक इस्तुति करें आमीन येशू ने अपने शिश्यों के बारे में कहा मेरी भेड़े मेरा शब्द सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूं और वो मेरे पीछे चलती हैं येशू के शिश्य आपस में मिलते हैं वो हर रोज उनसे बातें करते हैं उनके वचन को पढ़ते हैं वो सामर्थ्य प्रदान करता है हमेशा उसे याद रखें जो यीशु ने उनके स्वर्ग पर उठाये जाते समय कहा परमेश्वर ने मुझे समस्त स्वर्ग और प्रित्वी का अधिकार दिया है विश्वास रखें कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ इस जगत के अंत तक हूँ